आप देख रहे हैं दर्बन भाराच चैनल कि एक content film सिर्फ OTT platform में चल सकती है और बड़े पर्दों पे अभी सारे दर्शुका को एक बड़ी picture देखनी है और Mrs. Chatterjee vs. Norway ने आके वो भी एक सब को गलत साबित किया हमारे जो दर्शक है जिस तरह से प्यार देते हैं जिस तरह से आपके काम को सराते हैं वो ही आपका स्टार्डम मेंटेन करके रखते हैं जिस एक दूसरे के साथ वक्त बताएं वो ही मेरे लिए बहुत जरूरी होते है अब है कि शुरुआ बड़ी फिल्मे में आया थी राजे की आगी बारात और तभी भी एक फिल्म सेट में जाना अपने में ही एक बहुत बड़ी बात है तो एक पिक्चर का बनना हमारा उस पिक्चर में योगदान करना आइ तिंग वो सबसे बड़ी बात है और उस पे हमारा योगदान देना as an artist उससे भी मुझे बहुत खुशी मिलती है कि मुझे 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 मुला कि मैं एक मैंने किरदार को निभाया किरदार जिसको मैं बहुत पसंद करती हूँ तो मैं ऐसा सोचती हूँ कि वो किरदार में करूंगी जिसने मुझे इतना प्रेरित किया है तो दर्शकों को भी प्रेरित करेगा वह आजै कि आधा हुआ हो इसलों वह देखिंप़ आरे शाखिव क कग.. और अगर हम अच्छा content दें, interesting content दें और एक अच्छी कहानी उनके पास लेकर रहा है तो वो जरूर आते हैं film देखने जब ये picture की कहानी मुझे सुनाए गई, बहुती, मतलब obvious ही बात है, मैंने बहुत सारे interviews भी दिये हैं बोलके की, एक ऐसी कहानी है, एक हिंदुस्तानी औरत की, जो एक बहार देश में उन्होंने किन-किन कठिनाय से लेकर अपने बच्चे तक को मतलब गवा दिया तो जो एक मा की एक कहानी है, एक मा की मा की जो एक शक्ति होती है, her courage, her strength और जिस तरह से उसने हार नहीं मानी, और जिस तरह से वो अपने बच्चों के लड़ी एक ऐसे देश में, जहां की भाशा भी वो नहीं जानती है तो ऐसी जो हिंदुस्तानी नारी है, उसके उपर जो एक कहानी बनी और उसके उपर जो हम पूरे वर्ल्ड में दर्शकों तक एक कहानी लेके गए, तो एक awareness ग्रेट हुई, कि ऐसी चीज़े भी होती है, बाहर की countries में, बाहर के देशों में, और हमें उसका, हमें वो समझना आचे हैं, क्योंकि बहुत से एसे लोग होते हैं, हिंदुस्तान में, जो सोचते हैं कि हम भार गाव जाएएंगे, तो हमारी जिंदगी और बढ़िया हो जाएगी, और हमें ये सुकुन मिलेगा वो सुकून मिलेगा, लेकिन हमारे देश में रहने और एक हिंदुस्तानी होके हिंदुस्तान में रहना एक अपने में एक बहुत बड़ी बात है क्योंकि बहुत सारी सुविधाय हमें जो मिलती है वो हम taken for granted करते हैं लेकिन वो ही सुविधाय हो शायद हम बाहर के देशों में नहीं मिलें तो कोई भी कंट्री में सेटल होने से पहले वो कंट्री की सारी चीज़े हमें जाननी चाहिए तो मिस्स चैटर जी वर्स जी नौर्वे की थूँ इतने लोगों की आखे खुली उन्हें पता चला कि ये सब भी हो सकता है आपके साथ क्योंकि सिर्फ एक चीज़ सोचना कि आपके बच्चे आपसे ले लिये जाते क्योंकि आप उनको हिंदुस्तानी वे में आप उसको पाल पोस्के बढ़ा कर रहे है तो ये एक चीज़ जो मुझे इस कहानी से मिली मुझे लगा कि मुझे एक इरदार करना चाहिए और ये पिक्चर करने के बाद इसकी जो रिलीज लेकर जो इतनी क्वेस्टिन मार्क्स होए थे उस टाइम पर क्योंकि हम पोस्ट मतलब पैंडमिक के दौर पर आ रहे थे और Mrs. Chatterjee vs. Norway ने आके वो भी एक सब को गलत साबित किया कि नहीं अगर एक अच्छी कहानी एक कॉंटेंट कहानी भी अगर बड़ी सिनमा घरों में आएगी दर्शिक फिर भी आएंगे क्योंकि उन्हें दिलशस्पी एक अच्छी कहानी देखने में वो बड़ी पिक्चर हो या चोटी पिक्चर हो उसमें उनको कोई प्राब्लम नहीं है अगर आप उनको एक अच्छी कहानी सुनाएं एक अच्छी कहानी दे वो जरूर आते हैं लाप की दोनों तरेका随 ने सफ़लता पर वक्या है, अरो लाप की एकट डियत, आपको आपको क किस तरह बदी अगचय है? मुझे दोनों तरेक में बहुत वहालाई, क्यूंकि जब मैं वह तरेकी ने में करती हूँ। सिने में करते आया हो जहां पर गहने हैं वो भी हमारे भारतिय संज्कृती का बहुत बड़ा एक हिस्सा है क्योंकि हमारी जो शादिया होती है, कोई भी function होता है वो music और डांस हमारे जो जितनी तियोहारे हैं उन सबी तियोहारों में, functions में music और डांस एक बहुत ही important role play करता है तो हम जब फिल्मों में वो नाच गाना करते हैं, दाञ्स करते हैं, तो वो भी हमारे संसकार और हमारे जो कल्चर है, उससे बहुत करीबी है, तो हम लोग उस पे भी बहुत मैं रिलेट करते हूं. और जब मैं ऐसी कहानिया लेकर आती हूँ जो की true stories से inspired है, सची घटनाओ पर आधारत है तो उसमें भी बड़ा दिल्चस्प होता है क्योंकि हम एक ऐसी चीज दर्शकों तक लेकर जा रहें जो शायद उनको पहले उन्होंने इस बात के बारे में उनको पता नहीं है, जानकार तो वो मतलब दोनों चीज में उसका अपना ही एक, I would say, both have their equal importance and जैसे हम बोलते है कि इसमें भी अच्छा है, उसमें भी अच्छा है, ऐसा नहीं है कि एक करो तो दूसरा नहीं अच्छा है, दूसरा करो तो पहला वाला नहीं अच्छा है, I think दोनों ही अपने जगे में आपको पसंद आपको पसंद आए, कि जो आपकी जो चाहत है मेरे लिए, वो तब होगी जब मैं मेहनत करके आपको एक ऐसे किरदार में देखू जो आपको पसंद आए, तो मेरी तरफ से मुझे कोशिश करनी है कि मैं अच्छी अच्छी किरदार करूँ, अच्छी फिल्मे करूँ और जो मेरे फैंस है, वो मेरे वो किरदार को देखे, वो खुश हो, वो मुझे प्यार करें, तो उससे ये एक गटबंदन जो है, मेरे और मेरे ओडियंस का, ये बहुत जरूरी है स्टार्डम को बरकरार करने के लिए, और आप पदलते दोर में सोशल मीडिया का जमाना है, वो भी क्या इंपेक्ट करता है, स्टार की लाइश पे कुछ कोई ट्रोल करते है, या कोई कमेंट करते हैं, तो मैं तो सोशल मीडिया पे नहीं हूँ, अब नही अब जुड़त है, लेकिन मैं जादा तर इस तरह से अपना जीवन मैंने वहतीत किया है, बच्पन से या जब से मैं फिल्मों में भी आई हूँ, कि एक बार मैं सेट पे हूँ, तो मैं दर्शुको की हूँ, अपने फिल्म के जो लोग काम कर रहे, उनके लिए मैं जान दे ये बच्ति मैं सेट से बाहर निकलके अपने घर आगें तो फिर मैं अपने गर और संसार, मेरा बच्चा, मेरा हस्वेंन, मेरा पट्चा, मेरा ढला जो घ्रहस्ति है उस imagen or me brand my husband करे मेंजू इस से एא मैं तe कि आढ देन आफ, पता नहें हैं पता न ये तो जनम दिन के दिन मेरे जो करीबी दोस्त है, मेरे जो परिवार के लोग है, मेरे हस्बिन, मेरी बेटी, उस सब साथ में मिलकर हम लोग एक साथ आए, साथ में खाना खाये, थोड़ा हसी मजाग करें, और जिस्ट एक दूसरे के साथ वक्त बिताए, वो ही मेरे लिए बहुत जरूरी होती है, तो यह अच्छा मेसेज आप अपने फैंस को भी देना चाहते हैं, बस मैं यही मेसेज देना चाहती हैं, कि प्लीज आप लोग अच्छे रहिए, सुस्त रहिए, अच्छे सेहत में रह करते हैं, मेरे परिवार के लोगों में भी और सब में की अपना सेहत का द्यान रखी है, अच्छे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और लोगों तक पहुंचाएं, धन्नवाद